नमस्कार, मैं हूँ अंजलि और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। तो चलो शुरुआत करते हैं आज की मुख्य खबर से।
NCP पर कब्जे के लिए चाचा भतीजे में जंग तेज, शरद पवार ने अजीत गुट के इन 12 विधायकों को भेजा नोटिस। महाराष्ट्र की राजनीति में भतीजे अजीत पवार के विद्रोह से शरद पवार को बड़ा झटका लगा है। NCP में बगावत की जंग अब पार्टी पर दावे तक पहुँच चुकी है। इसी कड़ी में अपने पहले प्रभावशाली कदम के रूप में शरद पवार ने जमीनी स्तर के कार्यकर्ताओं तक पहुँच बनाने के लिए NCP के युवा कार्यकर्ताओं के साथ एक मैराथन बैठक की है। इस बैठक में NCP चीफ ने कार्यकर्ताओं को पार्टी की विचारधारा का पाठ पढ़ाया, जिसमें बीजेपी की विभाजनकारी राजनीति का विरोध करने पर ज़ोर दिया गया। जितेंद्र आव्हाड ने जारी किया नोटिस। NCP पर कब्जे की जंग नए स्तर पर पहुँचती दिख रही है। शरद पवार गुट के मुख्य सचेतक जितेंद्र आव्हाड ने अजीत पवार गुट के साथ गए बारह विधायकों के कारण बताओ नोटिस जारी किया है। आव्हाड ने इन सभी विधायकों से 48 घंटे में जवाब मांगा है। दरअसल ये सभी 12 विधायक शरद पवार की बैठक में नहीं आए थे, वे अजीत पवार कैंप में दिखे थे। इससे पहले जितेंद्र आव्हाड ने अजीत पवार के साथ मंत्री पद की शपथ लेने वाले आठ विधायकों की सदस्यता खत्म करने की अर्जी महाराष्ट्र विधानसभा के अध्यक्ष राहुल नार्वेकर को दी थी। कौन कौन से बारह विधायकों को भेजा गया नोटिस? जिन बारह विधायकों को नोटिस भेजा गया है, उनमें सुनील शेलके, दिलीप बनकर, नितिन पवार, दीपक चौहान, इंद्रनील नायक, यशवंत माने, शेखर निकम, राजू कारमोरे, मनोहर चंद्रिकापुरे, संग्राम जगताप, राजेश पाटिल और मानिक राव कोकाटे शामिल हैं। सभी बारह लोग अजीत पवार के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुए थे। शरद पवार समूह ने पहले ही अजीत सहित नौ विधायकों के खिलाफ अयोग्यता की कार्रवाई शुरू कर दी है। उन्होंने 2 जुलाई को मंत्री पद की शपथ ली थी।
खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आरपीएस समाचार।